नमस्कार ट्रेडर्स, Kotak की एक्सपायरी अपडेट पॉडकास्ट में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं सहज अग्रवाल, हेड ऑफ डेरिवेटिव रिसर्च। आज आपसे nifty के मीडियम टर्म आउटलुक के बारे में थोड़ा ब्रीफ व्यू और एक्सपायरी के वेरियस पॉइंटर्स को डिस्कस करने वाला हूं। सो ओवरऑल जून सीरीज का बायस हमारा हमने नेगेटिव मेंटेन रखा है। आई थिंक सोलह हज़ार चार सौ चालीस का एक लेवल जो जब से ब्रीच किया तब से हमने जून सीरीज का बायस नेगेटिव मेंटेन करके रखा है। अभी तक हमें कोई स्ट्रॉन्ग रिवर्सल अटेम्प्ट या कोई मैच्योरिटी कंफर्मेशन नहीं दिख रहा है, तो इसके चलते हम हमारा बायस फिलहाल के लिए नेगेटिव मेंटेन करके रख रहे हैं अगले आ, आ, बाकी के दिनों के लिए, जब तक हमें कोई स्ट्रॉन्ग रिवर्सल ना दिखे। मीडियम टर्म पर्सपेक्टिव से nifty का एक बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, विच इज जो 15,500 पे देखा गया है, और यदि वो टूटता है तो हमें लगता है ओवरऑल जो एक मीडियम टर्म ट्रेंड पॉजिटिव का है वो शायद मार्केट में चैलेंज हो सकता है यदि वो लेवल टूट जाए तो। अभी यदि हम एक्सपायरी रिलेटेड स्पेसिफिक की बात करें तो शॉर्ट टर्म बायस जैसे मैंने आपको बताया नेगेटिव ही चल रहा है। बैंक nifty का एक रेजिस्टेंस है जो 33,620 पर देखा गया है। nifty का यदि हम ओपन इंटरेस्ट बिल्डअप की बात करें तो 15,500 पुट और 16,000 कॉल में है, जबकि बैंक nifty में 33,000 पुट और 33,500 कॉल में ओपन इंटरेस्ट बिल्डअप देखा गया है। बैंक nifty का जो रेजिस्टेंस है वो 33,620 पे है और उसका कॉल ऑप्शंस का बिल्डअप 33,500 पे है, तो ये लेवल काफी दो पैरामीटर्स के बेसिस पे हमें क्रिटिकल लग रहा है। यदि हम एफआई और प्रो की बात करें तो एफआई और प्रो दोनों ही सेगमेंट्स ने significant net short buildup position की है इंडेक्स ऑप्शन सेगमेंट में, जबकि इंडेक्स फ्यूचर्स में मिक्स्ड एक्टिविटी देखी गई है। सो ऑल इन ऑल यदि हम ऊपर के सब पॉइंटर्स कंसिडर करें जो हमने अभी डिस्कस किए तो बायस नेगेटिव रहने की उम्मीद है। nifty में वोलेटिलिटी ज्यादा रहेगी ऑब्वियसली क्योंकि एक ग्लोबल इवेंट भी है, बट uh, वहां पे हमें एक ऑब्जेक्टिव लेवल अभी तक मैच्योरिटी नहीं मिली है, तो इसके चलते हम बैंक nifty के लेवल पे थोड़ा रेफरेंस लेके आ, काम कर सकते हैं, जो अगेन वीकनेस ही इंडिकेट कर रहा है। और तैंतीस हजार छह सौ बीस यदि ये लेवल क्रॉस करता है तो हम हमारी पोजीशन को रिव्यू करके रेंज बाउंड मार्केट एक्सपेक्ट कर सकते हैं, पर तैंतीस हजार छह सौ बीस के नीचे हम फर्दर वीकनेस एक्सपेक्ट कर रहे हैं। Thank you and have a nice trading session.